Hello student, good morning. बेटा आज फिर एक अच्छा कॉन्सेप्ट, एक नया कॉन्सेप्ट जो टेंथ से इलेवन मूविंग वाले बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। इवन ट्वेल्थ वाले भी इस वीडियोस को देख सकते हैं। बेटा देखो आज कॉन्सेप्ट क्या डिस्कस कर रहे हैं, ए की power x is equal to one है तो उस पर क्या क्या कंस्ट्रेन हो सकती है और यदि इस टाइप का क्वेश्चन आते है तो उसको कैसे हैंडल करना है। अच्छा पहले तो एक चीज़ मुझे देख के बताओ कि ये ए की power x is equal to one है तो नाइन से टेंथ में जब भी कभी पढ़ा हो कि इस समथिंग की पावर वन है तो उसका क्या क्या मीनिंग हो सकते हैं। पहला मीनिंग तो बेटा कोई भी बता सकता है, रिक्शा वाला भी बता सकता है, ए की वैल्यू वन होगी, क्योंकि वन की कितनी भी पावर करो बेटा वो क्या रहने वाला है, वन ही रहने वाला है। यहां तो कोई बुराई वाली बात नहीं है। अच्छा अब आप सेकंड ऑब्जर्व करो, पावर यहाँ पे क्या होनी चाहिए, किसी की पावर जीरो होगी तो वो वन के इक्वल होगी, यस, तो एक्स इक्वल टू क्या होना चाहिए, जीरो। अच्छा एक थोड़ा ध्यान में रखना, थर्ड, अब ये तो दो तो हिंदुस्तान के बच्चे बच्चे को पता है, लेकिन अपन यहाँ पे थर्ड क्या डिस्कस करने वाले हैं, वो क्या डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे अपन फिर मैं बोल रहा हूँ JEE Mains और JEE advanced की तैयारी कर रहे हैं, तो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पे ही वो जेई फ्रेम क्वेश्चन करेगा। तो देखो बेटा, यदि कोई बच्चा मेरे साथ बोल रहा हो कि सर ऐसा तो भी हो सकता है यदि माइनस वन की पावर इवन रही हो तब भी तो ये क्या हो सकता है, वन। अच्छा इवन को थोड़ा और अच्छे से पढ़ते हैं। अब मैं किसी तुमने बोला माइनस वन की पावर क्या रही हो, इवन। यदि मैं ऐसा बोलूँ कि माइनस वन की पावर रेशनल रही हो, लेकिन रेशनल में ये जो ये है जो पी बाई क्यू वाला, उसमें पी इवन हो तब भी तो ये वन हो जाएगा। अरे यस और नो? यस। कैसे बेटा? देखो माइनस वन की पावर फोर और की पावर वन बाई फाइव, तो ये तो वन हो गया। इसका मतलब है एक जो केस जो यहाँ पे हम एक्स्ट्रा पढ़ने वाले हैं वो क्या है, ए की वैल्यू माइनस वन और x किस फॉर्मेट में होना चाहिए, p by Q, और वहां पे p क्या होना चाहिए, इवन। तो देखो बेटा जनरली अपन क्या करेंगे, जब भी ऐसी प्रॉब्लम आए तो हम ये क्या डिस्कस करने वाले हैं, बेस इक्वल्स टू क्या होना चाहिए one, and and second power क्या होना चाहिए, x equals to क्या होना चाहिए जीरो, एंड जो third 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 a की वैल्यू किसके इक्वल होनी चाहिए माइनस वन, वहां पे power x is equal to p by q की फॉर्म में होना चाहिए, p यहाँ पे क्या होना चाहिए इवन। एक छोटी सी बात और डिस्कस करते हैं, क्योंकि मैं फिर बोल रहा हूँ कॉन्सेप्ट पे अपन को पकड़ना है। यदि ऐसा कॉन्सेप्ट पकड़, अब देखो तुम्हें तुमको क्या मिलेगा, देखो फोर्थ, ये ध्यान रखना, यदि आपको जीरो की पावर जीरो मिल जाए तो क्या करोगे। ऐसा केस भी आएगा जिसमें ए भी जीरो और बे पावर भी जीरो, बेटा तुम बोलोगे सर ये तो वन हो जाएगा, लेकिन ये बेटा अनडिटरमाइंड फॉर्म होती है, ये अनडिटरमाइंड फॉर्म है, मतलब इस केस को अपन क्या करेंगे, डिस्कार्ड करेंगे, ठीक है। और ये ये इसको डिटेल में अपन डिस्कस करेंगे लिमिट्स वाले चैप्टर में। अब बेटा पहले इस पे एक सिंपल क्वेश्चन करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में इस कॉन्सेप्ट पे एक अच्छा क्वेश्चन करेंगे। अब मान लो इस पे क्वेश्चन एक करते हैं, तो देखो एक क्वेश्चन पकड़ते हैं, इधर ही ले लेता हूं, find the value of x, find the value of x for which two x square minus five x plus three की power x square minus ten x plus twenty one upon में x square minus one equals to one. अब बेटा अपने को एक्स की वैल्यू निकालनी है, यदि x की वैल्यू निकालनी है इस इक्वेशन में, अब तुमको पता है यहाँ पे तुमने यहाँ डिस्कस कर रखा है कि सर इस केस में तीन चीजें होंगी, या तो ए, ए, ए वन होगा, ठीक है, या फिर ये पावर पूरी की पूरी क्या होनी चाहिए जीरो, और थर्ड ये माइनस वन के इक्वल हो जाए, और ये किस फॉर्मेट में हो जाए x equal to P by Q के फॉर्म में। ये दोनों साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि ए की पावर माइनस वन करके आ जाओगे और आंसर आ जाएगा। अब देखो पहली कंडीशन सॉल्व करते हैं, two x square minus five x plus three किसके इक्वल होना चाहिए वन, तो यहां से तुमको क्या मिल जाएगा two x square minus five x plus two is equal to किसके इक्वल मिल जाएगा जीरो। चेक करो इसके कोई रूट आ रहे हैं, यस डेफिनेटली रूट आ रहे होंगे, बी स्क्वायर करोगे twenty five four A C root आ रहे हैं, अब निकाल दो root minus B plus minus B square minus four A C two two four और सोलह अपॉन में टू ए, ये कितना आया नाइन थ्री फाइव और three eight, eight by four two, ठीक है, five minus three two, two by four one by two. तो बेटा यहाँ पे अपने पास दो रूट मिल गए, एक तो क्या मिल गया टू और एक क्या मिल गया वन बाय टू। तो ये तो हो गया अपन को इक्वेशन नंबर वन से जो अपने को मिला। अच्छा दूसरा केस क्या आता है, ये जो पावर है ये पावर किसके इक्वल होना चाहिए बेटा जीरो के। अब ये पावर जीरो के इक्वल है, it means x square minus ten x plus twenty one upon में x square minus one is equal to zero, ये राइट हैंड साइड में गया तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी सेवन और थ्री, क्योंकि यही यहां तक क्लियर है। इससे भी कितने आंसर आए दो, इससे भी कितने आए दो। अब तीन थर्ड जो चेक करोगे, मैं फिर बोल रहा हूं JEE_advanced की तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स को लगेगा कि ये तो क्या है, ये सिंपल प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन नहीं बेटा ये कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम्स हैं, इसमें तो फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। देखना two x square minus five x plus three is equal to क्या लेना है माइनस वन, क्योंकि मैंने बोला थर्ड कैसे आप डिस्कस करोगे, जैसे ही डिस्कस करोगे चेक करोगे तुमको two x square minus five x plus four is equal to zero. देखो इसका ये डी लेस देन जीरो, इसका मतलब इससे कोई रूट नहीं आएगा, इससे कोई एक्स की वैल्यू नहीं आएगी, जिसके कारण ये, ये वाला जो बेस है two x square minus five x plus three किसके इक्वल हो जाए माइनस वन के इक्वल हो जाए। तो बेटा इस क्वेश्चन में हमारे पास कितने आंसर आए, तो तुम बोलोगे कि सर नंबर ऑफ सॉल्यूशंस कितने आए, नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछे तो चार और वैल्यूज पूछे तो एक्स की value two, one by two and seven and क्या है बेटा थ्री। तो ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सिंपल रखा था, लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन है मैं पूरा या इस पूरे कॉन्सेप्ट को कवर अप कर देगा। तो बेटा नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for the class, bye bye.